जैए श्री कृष्णा दोस्तों मेरी यूटूब जैनल में आप सब का स्वागत है दोस्तों एक और जन गुंडली का दिन करते हैं यदि आप भी अपनी जन गुंडली का दिन करवाना चाहते हैं जन गुंडली से फिस आपको अताई 2100 रूपे प्रशन गुंडली के मात्यम से 3100 रूपे आप गुंडली इंदर्ण करवा सकते हैं ये जो गुंडली है अमार जीत सोनी सोनी जी बिटेरी जो देती उसका मिलान की है 27.7.2001 समय 41.00 एम इस्थान कलगता वर्ण सुद्र गन राच्छस नक्षत्र चित्रा अर्थात मंगल का नक्षत्र हैं की श्री चरण में हुए पाया चांदी का शत्मी सुक्ल पक्षकिथी योग साध्य करण वनीज रासी और लगन आपका एकी है अर्थात विर्षब लगन तुला रासी स्वामी सुक्र ये बहुत अच्छी बात है की लगन और रासी का स्वामी एक ही है सुक्र और वो भी लगन में अपने घर में विराजवान है मालग योग बनाकर साथ में सनी भी जनवांग चक्र में विराजवान है व्रशब लगन में 22 टेगरी का लगन अच्छा लगन है तो दश्या जो चल रही है आपकी उसकी बात करें राहू की है 79230 से 79221 तक अंतरदश्या चंद्रमा की यह 189290 से 196220 तक आपने पूछा IAS बनना चाहता है पॉलेक्टर की आपके च्छा पास उतीन करना चाहते हैं सलेक्शन पाना चाहते हैं राहू आपके दूसरे भाव में अर्थात मिधुन राशिमन उचकावकर बुद्ध के साथ ही बैठा है अर्थात धन तो आएगा लेकिन राहू अरिवार वाले भाव में बैठा है तो ये वानी दोश भी उत्पन करेगा घर में नेगेटिव एनिर्जी भी ये उत्पन करेगा करम भाव दस्वे भाव पर आईए पिता के भाव पर आईए करम भाव पर मंगल की चोथी दृष्टी सनी की दस्वी राहों की नभी क्रिष्टी कुरूल क्रे जब तीनों ही मिलकर करम भाव को देख रहे हैं तो इस करम भाव को पिलिद करेंगे अर्थाद I.E.S. आप बन सकते हैं और बहुत मेहनत करनी होगी काफी रुकावटे आएंगी अर्थाद दू अटेम्ट आप करेंगे जिसमें आप S.F.L. रह सकते हैं तीसरा आप अटेम्ट करेंगे उसमें आपका सेलेक्शन होगा अर्थाद 2.5 साल तक आपको मेहनत करनी है उसके बाद मिदे आप अटेम्ट करेंगे तो आपका सेलेक्शन हो जाएगा अभी फिलाल आपकी जो है राहु की पांच उद्रिष्टी चंदर्मा पर है राहु में चंदर्मा की तरदशा अर्था राहु चंदर्मा को सूजय को करने लगा देता है तो यह है आपकी चंदर्मा को मन को असांतर केगा, मन को कमजोर करेगा हो सकता है आपके माता को भी प्रोब्लम हो सकती है थोड़ा ध्यान की उनकी शेवा कीजी जल अगर कहीं बरबाद हो रहा हो तो उसको बचाईए जल का दान कीजी सनी की तीसरी दृष्टी सूर्य पर है अर्थात पिता से आपको धनलाव होगा पिता को थोड़ी सांस के संबंदी परेशानी हो शक्ती है सांस की या उपर फेपिड़े की योगी है अर्थात सांस की बिमारी दमिग बिमारी उनको हो सकती है लेकिन सनी की दृष्टी जब तीसरी सूर्य पर पढ़ती है तो पिता से जनलाव अवश्य होता है तो राहू के दसा चल रही है उसका अगर दिखाय दवठाना चाहते हैं तो मैंने भी उड़ा रखे हैं राहू को कैसे शांत करें राहू को कैसे पोजिटिव करें आपको करना क्या है राहू को शांत करने के लिए आपको जो पुत्ते होते हैं गली के उनको आप बिस्कीट डाल सकते हैं साइकाल सूर्यास्त के समय से सूर्य चिपने वाला हो उसके बाद चीटियों में को आप हाटा डालिये या बिस्कृ डालिये या मीठा डालिये तो आपको बहुत तू रहे कर्मों पर नीज ग्रहों की दरिश्टी पड़ी हुए ये तो कर्म आप साफ रखिए नकून साफ रखिए नकून काट कर रखिए पोजिटिव इचार अपने पास ज्यादा रखिए मंदिर जाइए मेडिटेशन कीजिए ताकि मन सांत रहे आपका दूसरी बात है गलत चीजों में ना पड़े सनी और सुक्र बैठ गए है सनी लगर में बैठ जाते हैं तो कोई ना कोई ना शावशे देखते हैं तो नशे से बची ताकि आपको फरिवार सुरक्षित रहे आप सुरक्षित रहे तो ये रही आपकी कुंडली का विबरन फीस इसलिए अज़े रखी है ताकि आप जो कुंडली का वो करवाते हैं तो ये एक डिक्षना होती है जो कि मैं 111 करवाते हैं उसमें उसका कुछ अंसा आपका दे सके ताकि जो आपकी समभावना है जो आपकी इच्छा है उसमें सतर आत्मत्ता बढ़ सके पगवान का अशिरवाद मिल सके, फोजिटी हो सके, तो ये रहा आपकी कुंडली का विवरन, और सुद्ध सात्यू जितने आप रहेंगे, जितने आप महनत में डेडिकेशन करेंगे, माता पिता की शेवा करेंगे, फिर बात लक्ष एक बना कर आप तयारी कीजिए, आपको स सिंक्रासी, चतरदभाव, बात करें, मकान मा का जोосьुक है, मां का जोосьुक है, उसमें वह कम कम्य अवश्य करेंगे, प्योंकि तीशिती तीश्टी सूर्य पर है, सूर्य पीड़ित है, सूर्य और चंढ माप के दोनों पीड़ित है, अत्शक मा बाब की अगांगा की आप से श्रीकुषना श्रीरादे